एक बार मैंदर सिंह दोनी का इंट्रिवु चल रहा था किसी पतरकार ने मैंदर सिंह दोनी से पूछा कि शर्फपलता का सबसे सरन्मार्ग क्या है आप जिस मुकाम पर पुँचे हो वो कैसे पुचे तो मैंदर सिंग दोनी उनको बिल्कुत सिता और सिंपल जवाब देते हैं वो सिर्फ यही केते हैं, कि आप जो वर्तुमान में कर रहरूं उसके ओपर फोकस कड़ू मैंदर सिंग दोनी केते हैं कि मैं जारखन के एक छोटे से गाव में आया बारती क्रिकेट टीम में खेलना मेरी बड़ी बात थी बारती क्रिकेट टीम का क्यप्टिम बनना तो मैंने सपने में भी नहीं सोचा था मैं जब क्रिकेट खेल रहा हूँ तो मैं यह नहीं सोचता हूँ कि मैंने कितने रन बनाई मैंने कितने विकेट लिए, मैंने कितनी अच्छी विकेट किपिंग की दोनी कहते हैं कि मैं सिर्फ अपने आप पर फोकस करता हूँ मुझे पता है कि मुझे क्या करना है दोनी कहते हैं कि यह होना चीज़िए कि मेरी टीम अच्छा करे अगर आप जो कारी करने होना उसके उपर आप फोकस करोगे उसके उपर आप ध्यान लगाओगे तो आपको सपलता के लिए दोड़ना नहीं पड़ेगा दोड़ी कहते हैं कि सपलता सिर्थी आपके पास दोड़ी हुई चली आएगी माहिंदर सिंग दोनी कहते है कि मैं उस केटेगरी का इंसान हूँ जो वर्तमान में जीने की कोशिस करता हूँ मैं आगे ये नहीं देखता हूँ कि आगे क्या होगा फ्यूचर में क्या होगा ये नहीं मैं अभी परजन में जीता हूँ और देखता हूँ कि मुझे अभी वर्तमान में क्या प्रोकस करना है कैसे खेलना है कैसे मुझे आगे बढ़ना है साथ में दोनी एक चीज ये भी कहते हैं कि हर इंसान के अपने अंदर एक एकने कोई विशेश कॉलिटी होती आप अपने उस क्वालिटी को देखिए उस क्वालिटी को निखारिए कि आपके अंदर एसी कौन सी एबिलिटी है जो दूसरों के अंदर नहीं है दोनी कहते हैं कि मेरा हेलिकोप्टर शोट famous हुआ वो हेलिकोप्टर शोट सिर्फ में ही मार सकता था अब इसका सिर्फ मैंने किया था तो दोनी कहते हैं कि हर इंसान में कुछ एसी विशेस qualities होती है उसको पहचानना होगा और आपको उस qualities को develop करना पड़ेगा और जब आप उस qualities को develop कर लोगे न तो सपलता ओटोमेटिक आपके पास आईगी दोने कहते हैं कि सपलता का कोई राश्य नहीं है बस महिनत करते जाओ और बस जिस कारिय को कर रहे हो उस पर focus करो अगर आपका वर्थमान में और आपके कारिय में आपका focus रहेगा न तो सपलता आपसे दूर नहीं रहेगी एक और एक दिन सपलता आपको अविश्य मिलेगी अपने mind को divert मत करना जो कर रहे हो न उस पर focus करते जाना